नमस्ते किसान भाइयों, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel Hk Farmer में। किसान भाइयों, आज हमारी आलू की फसल बुआई किए हुए 35 दिन हो चुके हैं और इसकी बुआई हमने ट्रैक्टर के द्वारा किया था। और आप ये जो देख रहे हैं हमारी आलू की फसल काफ़ी बढ़िया है हर साल के मुकाबले। किसान भाइयों, हमने आलू की बुआई के समय एक एकड़ खेत में दो टाली सड़ी हुई गोबर की खाद डाला था और एक बोरा डीएपी डाला था और एक बोरा पोटाश डाला था और 35 किलो हमने यूरिया डाला था। और देख सकते हैं कि जो हमारी आलू की फसल है काफ़ी अच्छी है और काफ़ी हरी भरी है। अगर आप भी आलू की खेती करना चाहते हैं तो आप भी आलू की बुआई के समय सड़ी हुई गोबर की खाद ज़रूर डालें, जिससे आलू की फसल में ज़्यादा उत्पादन मिलता है। और इसकी सिंचाई हम करने वाले हैं तो सिंचाई के समय हम एक एकड़ खेत में 30 से 35 किलो यूरिया लेंगे और उसी में हम एक झोला चार के जी वाला इफ़को कंपनी का सागरिका लेंगे और इसको हम सिंचाई के समय अपने आलू की फसल में डालेंगे, जिससे हमारी आलू की जो फसल होगी काफ़ी अच्छी बढ़वार करेगी। और जब हमारी आलू की फसल 50 से 55 दिन की हो जाएगी, उस समय हमें अपने आलू की फसल में एन पी के जीरो बावन चौंतीस का स्प्रे करना है, जिससे हमारी जो है आलू की फसल ज़्यादा उत्पादन देगी।